Hello friends and welcome back to geology aspirant YouTube channel. So आज भी हम क्या डिस्कस करेंगे Twinning के ऊपर, ठीक है। इससे पहले हमने Twinning के ऊपर एक बेसिक आइडिया ले लिया था, हम वहाँ पर देखे थे Twinning क्या है, Twinning का सिमेट्री ऑपरेशन किस तरीके से, what are the different different type of elements, ठीक है। वहाँ पर हमने स्पेशली एक चीज़ देखा था रिट्रेंट एंगल, जो कि एक मतलब अलग सा पहचान दे देता है, या फिर रिट्रेंट एंगल आपको अगर देखने को मिल जाए, बी शेप्ड डिप्रेशन जो रहता है उसी को हम बोलते हैं रिट्रेंट एंगल, वो अगर देखने को मिल जाए तो आप समझ जाना कि वो crystal क्या है, नथिंग बट twin शो कर रहा है, ठीक है। ये सब चीज़ हमने देख लिया था प्रीवियस वीडियो में, अगर आपने अभी तक वो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट जो mineralogy का प्लेलिस्ट है वहाँ पर से भी आप जाके देख सकते हैं, ठीक है, Twinning का पार्ट वन। तो आज हम Twinning का पार्ट टू स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पर हम क्या देखेंगे, यहाँ पर प्रीवियस जो भी Twinning का कॉन्सेप्ट क्या है, व्हाट इज Twinning, ठीक है, या फिर Twinning को किस तरीके से हम एक्सप्लेन करते हैं with the help of twin law, ये सब चीज़ हम यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं करेंगे। हम डायरेक्टली यहाँ पर क्या देखेंगे, types and origin of twin, मतलब twin आया तो मतलब twin आ जो रहा है उसका ओरिजिन क्या है, क्यों वो बन रहा है नेचर में, ऐसा क्या मतलब नेचर में घटा या फिर ऐसा क्या कौन सा इवेंट हो गया नेचर में जिसकी वजह से आपको Twinning देखने को मिल रहा है इन क्रिस्टल्स, ठीक है। ये सब चीज़ हम देखेंगे आज। तो let's see one by one. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं विद द टाइप्स, ठीक है। Twinning का क्या क्या डिफरेंट टाइप्स है। तो सबसे पहला एक Twinning है जिसको हम बोलते हैं penetration twinning, ठीक है। आप टर्म में ही पेनिट्रेशन मीन्स दो crystal क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ पेनिट्रेट कर जाएंगे, ठीक है, एक दूसरे के साथ आर पार हो जाएंगे, तो इसको ही हम बोलेंगे पेनिट्रेशन। तो ये टर्म को समझिए, बाकी हम Twinning को देखेंगे। तो that is nothing but penetration twinning. अगर इस तरीके से कोई देखने कुछ crystal देखने को मिले, when two individual crystals appear to have penetrate one another, जब भी दो इंडिविजुअल crystal ऐसा नेचर में दिखे कि एक दूसरे को वो पेनिट्रेट कर रहे हैं, it is called penetration twinning. Okay, these have an irregular composition surface. देखिए यहाँ पर इरेगुलर कंपोजिशन सरफेस देखने को मिलेगा। अब इरेगुलर मिल रहा है, दैट्स द रीजन हम यहाँ पर कंपोजिशन सरफेस बोल रहे हैं। अगर ये रेगुलर रहता तो इसको हम कंपोजिशन प्लेन बोलते हैं, ये हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था, ठीक है। These have an irregular composition surface and the twin law is usually defined by a twin axis और twin center. और जहाँ पर भी आपको penetration twinning देखने को मिले या फिर penetration twinning को हम जब भी एक्सप्लेन करते हैं, डिफाइन करते हैं with the help of twin law, तो majorly usually define by a twin axis, ठीक है। Twin एक्सिस के थ्रू ही हम उसको डिफाइन करते हैं। अगर एक्सिस रहे तो इस तरीके से सिंबल हमें यूज करना, ये हमने देखा था। अब एक्सिस क्या बताता है, नथिंग बट twin जो प्लेन है या फिर twin प्लेन का जो ओरिएंटेशन या फिर twin का जो ओरिएंटेशन है अलॉन्ग द एक्सिस, हम उसका क्या बोलते हैं, डायरेक्शन बताते हैं, ठीक है। या फिर उसको twin सेंटर के तौर पे भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, किसको, penetration twinning को। अब ये क्या है देखेंगे, इमेज भी देखेंगे। The main features of the penetration twinning है। तो penetration twinning को आइडेंटिफाई कैसे करना है कि हमने तो ये डेफिनेशन में पढ़ लिया या फिर पढ़ लिया, अगर नेचर में मिले तो उसको आइडेंटिफाई कैसे करें कि पर्टिकुलर ये crystal penetration type of twinning दिखा रहा है। तो उसका मेन फीचर क्या देखते हैं, तो वो डिवाइड हम उसको नहीं कर सकते। It can't be divided into two separate halves, तो उसको हम टू सेपरेट हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते। कैसे देखते हैं, ये देखिए, क्योंकि ये देखिए इस पार्ट को अगर आप देखते हो तो यहाँ पर इसका भी पार्ट है, मतलब ये crystal का भी पार्ट है, ये crystal का भी पार्ट है, तो इसको हम टू सेपरेट हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते, सेपरेबल ये नहीं है, ठीक है। और इस टाइप का twinning को ही हम बोलते हैं पेनिट्रेशन। देखिए ये एक crystal है जो कि इस crystal को पेनिट्रेट कर गया है, ठीक है। और यहाँ पर भी और एक टाइप का है, ये देखिए यहाँ पर दो crystal है, ये ये एक crystal है, ये crystal है, ये एक दोनों को पेनिट्रेट कर चुके हैं, तो ठीक है। तो इसको अगर हम डिफाइन करेंगे with the help of twinning axis, तो वो एक्सिस क्या है, इस तरीके से। ये देखिए एक्सिस का सिंबल आप सभी को पता है, नॉट नॉट वन, इस ये डायरेक्शन को ही हम नॉट नॉट वन बोलते हैं, आप सभी को पता है। सी क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस को ही हम वन लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से, और ये क्या है, ये orthoclase का एक mineral है जो कि कार्ल्सबैड लॉ दिखा रहा है। आप कार्ल्सबैड लॉ क्या है हम देखेंगे आगे, डोंट वरी, ये लॉ को आगे हम डिफाइन करने वाले हैं नेक्स्ट video lecture में, ठीक है। Not not one as the twin axis, तो twin एक्सिस इसका क्या है, नॉट नॉट वन। यहाँ पर देखिए एक दूसरे के साथ वो intergrowth हो गए, ठीक है, intergrowth means as a penetration. तो यहाँ पर और एक है स्टॉरलाइट, स्टॉरलाइट भी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो twin प्लेन रहेगा नॉट थ्री टू, ठीक है, this is symbol for plane and ये क्या है एक्सिस के लिए। तो हमने penetration twinning देखा, चलिए फिर नेक्स्ट टाइप देखते हैं। Next is your contact twinning. When two halves of a twin crystal are symmetrical with respect to the twin plane, it is called contact twinning, ठीक है। तो इसको ही हम बोलते हैं contact twin. जब दो हाफ कोई भी मतलब एक twin का जो हम दो हाफ बोल रहे हैं, या फिर जो twin crystal आपको देखने को मिल रही है, प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था आज ऑक्टाहेड्रॉन टाइप में एक आपको देखने को मिल रहा था फीचर इस तरीके से, यहाँ पर आपको रिटार्ड एंगल वगैरह देखने को मिल रहा था, ठीक है, इसके अंदर। तो इस तरीके से जब दो हाफ रहता है ना विद द हेल्प ऑफ ये देखिए कॉन्टैक्ट प्लेन, इस कॉन्टैक्ट प्लेन को ही हम बोल रहे हैं फिर twin प्लेन, तो इस टाइप के twinning को ही हम बोलते हैं contact twinning. When two halves of a twin crystal, तो देखिए twin crystal का ये दो हाफ है, सपोज ये एक हाफ है, ये एक हाफ है, crystal are symmetrical with respect to the twin plane, और ये सिमेट्री दिखा रहा है with respect to the this particular twin plane, तो इसको ही हम बोल रहे हैं contact twinning. Define by a twin plane, और इसको हम डिफाइन कैसे करते हैं, twin प्लेन के तौर पे, हर मतलब ज़्यादातर इसको twin प्लेन के तौर पे डिफाइन किया जाता है और पेनिट्रेशन को एज अ twin एक्सिस, ठीक है। And have a definite composition plane, और इसका एक डेफिनाइट कंपोजिशन प्लेन भी रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम कंपोजिशन, हमने यहाँ पर प्लेन बोला, इससे पहले हमने देखा था composition surface in penetration twinning, वहाँ पर रेगुलरिटी नहीं दिखा रहा था वो प्लेन, दैट्स द रीजन हम उसको कंपोजिशन सरफेस बोल रहे थे, बट यहाँ पर जो प्लेन रहेगा वो रेगुलरिटी दिखाएगा, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं composition plane. Then another type of twinning that is repeated twinning. अब बहुत बुक्स में रिपीटेड twinning को ही contact twinning के अंदर लिखा गया है, ठीक है। तो आप आपको जैसे कंसिडर करना आप कीजिए, लेकिन यहाँ पर मैं आज सेपरेट लिख दिया हूँ कि और एक टाइप का twinning है जिसको हम बोलते हैं रिपीटेड twinning. अब रिपीटेड twinning क्या है, when a twin crystal is composed of three or more parts, अगर twin crystal है जो कि तीन या फिर तीन से ज़्यादा पार्ट्स Which is represented as related to one another by a same twinning law. तो तीन या फिर तीन से ज़्यादा, देखिए यहाँ पर वही बताया जा रहा है three. When a twin crystal is, एक twin crystal है जो कि कंपोज है किस कितना, तीन या फिर तीन से ज़्यादा part, which is represented as related to one another, और ये तीनों पार्ट एक दूसरे से रिलेटेड है by the same twinning law, और तीनों प्लेन के लिए या फिर तीनों जो crystal रहेंगे तीनों के लिए सेम twinning लॉ अगर अप्लाई हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे repeated twinning. The twin is called repeated twinning, और इसी को ही आप बोल सकते हो मल्टीपल ट्विन्स, ठीक है। तो इसका इमेज आपको ऊपर में शो होता ही होगा, तो वहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रिपीटेड twinning हम किसको बोलेंगे, क्योंकि ये रिपीट हो रहा है, एक के बाद एक और एक रिपीट हो रहा है, ठीक है, इसीलिए हम इसको बोल रहे हैं repeated twinning. Then another one is your repeated का फिर दो type है, एक है पॉलीसिंथेटिक और एक है साइक्लिक। अब पॉलीसिंथेटिक क्या है? अब polysynthetic twin is a repeated twin, ये भी क्या है, वन एक रिपीटेड twin का type ही है, बट फिर इसको अलग हम कैसे बोल रहे हैं? In which all the successive composition surface, जिसमें सक्सेसिव कंपोजिशन सरफेस आपको मिलेगा आर पैरेलल, तो एक दूसरे से हर एक कंपोजिशन सरफेस क्या रहेगा, ये अगर एक कंपोजिशन सरफेस है इससे और एक कंपोजिशन क्या रहेगा, सरफेस पैरेलल रिलेशन दिखाएगा, तभी हम इसको बोल रहे हैं पॉलीसिंथेटिक twin. और ये कॉमनली किसमें देखने को मिलेगा, plagioclase फेल्सपार में, और plagioclase फेल्सपार में नॉट वन नॉट डायरेक्शन आपको ये twin प्लेन देखने को मिलता है। Not one not direction means कुछ इस तरीके से उसका ओरिएंटेशन रहेगा, ठीक है, इस तरीके से वो एक दूसरे से पैरेलल रहेंगे इस डायरेक्शन में twin प्लेन, तो इसको हम बोलते हैं not one not direction. Then another one is your cyclic twinning. अब cyclic twin क्या है? A cyclic twin is a repeated twin, ये भी क्या है, एक type of repeated twin ही है, in which all the successive composition planes are not parallel. यहाँ पर कंपोजिशन प्लेन क्या रहेंगे, पैरेलल नहीं रहेंगे, ठीक है, तभी हम उसको बोलेंगे साइक्लिक, क्योंकि आज साइक्लिक आप सभी को पता है कि राउंडेड type में जहाँ से एक चीज़ स्टार्ट होता है वहाँ पर कहीं ना कहीं आके फिर वो एंड होगा। अगर ये चीज़ यहाँ से स्टार्ट होकर चल रहा है इस तरीके से, यहाँ पर वो एंड होगा, तभी हम इसको बोलते हैं साइकिल। तो साइकिल से टर्म आया cyclic twin, ठीक है। Cyclic twin is a repeated twin. Similarly polysynthetic भी क्या है, एक रिपीटेड twin है। तो फिर ये दोनों में डिस्टिंग्विशिंग फीचर क्या है, या फिर ये दोनों को हम डिफाइन कैसे करेंगे, तो यहाँ पर जो कंपोजिशन सरफेस रहेगा वो पैरेलल रहेगा, लेकिन in case of cyclic twinning यहाँ पर not parallel to each other क्या कंपोजिशन प्लेन, ठीक है। और यहाँ पर एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं क्राइसोबेरिल, ठीक है, एक ये क्या है, एक mineral है जिसका अगर हम कंपोजिशन प्लेन देखें नॉट थ्री वन, ठीक है। तो ये भी इमेज आपको दिख रहा होगा, आप वो इमेज से इजीली एक दूसरे को सेपरेट कर सकते हैं। Origin of twinning, twinning can originate in three different ways. तो twinning जो आपको देखने को मिल रहा है उसका मतलब ओरिजिन या फिर उसके जो जो बनने का उसके पीछे का रीज़न है वो तीन डिफरेंट डिफरेंट रीज़न है। क्या है, तीन वे में आपको twinning देखने को मिल सकता है, ओरिजिनेट हो सकता है, ठीक है। क्या क्या है, growth twinning, एक है growth twinning, एक है transformation twinning. Growth twinning means जब वो बन रहा था उसी टाइम उसमें twinning डेवलप हो, हो जाए, या फिर एक रहता है ट्रांसफॉर्मेशन, उसके अंदर आफ्टर द फॉर्मेशन उसके अंदर कुछ ट्रांसफॉर्मेशन होंगे, कुछ नेचर में ऐसा कंडीशन आएंगे जिसकी वजह से वो ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है, उसको एक टाइप का हम बोल सकते हैं रीज़न। एंड और एक है deformation Twinning, और डिफॉर्मेशन को ही ये टर्म आप बोल सकते हो ग्लाइड, क्योंकि ये टर्म्स आप अभी एक्वेंटेड हो, क्योंकि हमने इससे पहले फिजिकल प्रॉपर्टी जब हमने पढ़ा था आफ्टर द क्लीवेज हमने एक ग्लाइड प्लेन देखा था, ठीक है। ग्लाइड प्लेन भी बहुत हद तक क्लीवेज के साथ कंफ्यूज करवा देता है, लेकिन glide plane is something different due to pressure वो बनता है, and cleavage is something different, वो एज एटॉमिक स्ट्रक्चर ही वो बनता है, ठीक है। वो चीज़ हमने देखा था तो फिजिकल प्रॉपर्टी के ऊपर नहीं जाते हैं, लेकिन हाँ deformation Twinning को भी हम ग्लाइड Twinning भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं वन बाय वन, मतलब उसका ओरिजिन के अंदर तीन जो हमने हुए देखा। सबसे पहला है growth Twinning. तो growth Twinning क्या है, अब टर्म में ही ग्रोथ है, मीन्स जब वो बन रहा था, मतलब कंप्लीट वो बना नहीं था, बनने के स्टेज में था, ठीक है, उस टाइम में अगर आपको देखने को मिले तो उसको हम बोलेंगे क्या, growth Twinning. तो चलिए फिर देखते हैं व्हेन एक्सीडेंट्स अकर, तो एक्सीडेंट हो रहा है, एक्सीडेंट मतलब आप सभी को पता है, आप रोड में जा रहे हो, ठीक है, यहाँ पर आपने एक एक्सीडेंट देखा, दो व्हीकल आके एक दूसरे के साथ कोलाइड कर गए, तभी तो यहाँ पर एक्सीडेंट हो रहा है ना। तो सिमिलरली crystal में भी कोलाइड होंगे दो crystal आके, देखते हैं फिर आगे। When accident occur during crystal growth, तो crystal का ग्रोथ के टाइम पे ड्यूरिंग बोला जा रहा है, ठीक है, not after the crystal growth, जब crystal बन रहा है, नेचर में बन रहा है, crystal अभी तक पूरा बना नहीं है, ग्रो कर रहा है, ठीक है, at the time of growth, ठीक है, a new crystal is added to the face of an already existing crystal। तो एक crystal पहले से है, ये ग्रोथ कर रहा है, और क्या हुआ, और एक crystal आके इसके साथ कोलाइड कर गया, मतलब एक्सीडेंट उसका हुआ, तो यहाँ पर और एक crystal आके लग गया ना, तो ये यहाँ पर रह गया, मतलब ये चिपक के रह गया, ठीक है, क्योंकि ये ग्रोथ के टाइम में हो रहा है, अगर ग्रोथ के बाद होता तो टूट फूट जाता, लेकिन ड्यूरिंग द ग्रोथ यहाँ पर क्या हो रहा है, और एक crystal आके ऐड हो रहा है, तो जिस फेस में भी ये आके ऐड ऐड हुआ, क्योंकि crystal ग्रो कर रहा है मीन्स उसका फेस वगैरह भी रहेगा ना, तो जिस फेस में वो आके ऐड हुआ तो वहाँ पर आके वो रह जाता है, फिर वहाँ पर लाटिस वगैरह शेयर होते हैं, तो उस तरीके से आपको Twinning देखने को मिलता है। When accidents occur during the growth, ठीक है, ग्रोथ के टाइम में और एक crystal आके यहाँ पर कोलाइड किया या फिर एक्सीडेंट किया, and new crystal is added to the face, तो न्यू crystal यहाँ पर आके ऐड हुआ, बट किसके साथ, एक फेस के साथ, किस फेस के साथ, ये जो फेस है ना इसका, यहाँ पर और एक crystal आके लगा, तो ये फेस, ये जो फेस है इस फेस को ही हम बोल रहे हैं। यहाँ पर क्या होगा, लाटिस वगैरह शेयर होंगे, तो इस फेस के लोग आपको Twinning देखने को मिलेगा to the face of an already existing crystal। तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ये crystal था, इस फेस के साथ और एक crystal आके अटैच हुआ या फिर एक्सीडेंट हुआ। Twin occur if the new crystal shares, तो न्यू crystal जो आया वो अगर शेयर करेगा lattice point on the face, तो उस पट्टी यहाँ पर जो पहले से फेस था उसके साथ अगर लाटिस पॉइंट वगैरह आके शेयर करता है जो नया crystal आया, तो फिर यहाँ पर आपको Twinning देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड द एग्जिस्टिंग crystal, तो यहाँ पर क्या होगा, twinning can occur if the new crystal shares lattice, अगर न्यू crystal लाटिस शेयर करेगा on the face of the existing crystal but has an orientation different from the original crystal. तो यहाँ पर इस इन दोनों का ओरिएंटेशन तो अलग रहेगा, लेकिन यहाँ पर लाटिस यहाँ पर शेयर होंगे। लाटिस शेयर होने की वजह से ये जो ये दोनों सेम दिखेंगे, तब फिर हम बोल सकते हैं ये twin है। बट ये कब बनेगा? At the time of growth. Such growth twin can be contact twin और can be penetration twin. तो ये growth twin sometimes as a contact twin देखने को मिलता है, contact twin क्या हमने अभी देखा, and sometimes as a penetration twin भी आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो this is nothing but your growth twinning. Then देखते हैं another one is your transformation twinning. अब टर्म में ही ट्रांसफॉर्मेशन मीन्स यहाँ पर कुछ चेंजेस आएंगे, किस तरीके का चेंजेस आएंगे देखते हैं। अकर हुआ ना प्री एग्जिस्टिंग crystal, तो ये चीज़ तो तय है कि प्री एग्जिस्टिंग crystal रहेगा। यहाँ पर ग्रोथ का स्टेज में मतलब कंप्लीटली crystal बना नहीं है, ठीक है। इससे पहले हमने क्या देखा था ग्रोथ twinning में, वहाँ पर ग्रोथ मतलब ग्रोथ हो रहा था ड्यूरिंग द क्रिस्टलाइजेशन, वहाँ पर twinning मतलब हो रहा था due to the accident. But यहाँ पर पहले से ही क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन होगा, कोई चीज़ में अगर ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है मीन्स वो पहले से है, ठीक है। तो ऑलरेडी एक प्री एग्जिस्टिंग crystal एग्जिस्ट कर रहा है जो कि ट्रांसफॉर्मेशन के मतलब दौर से गुजरेगा, undergo transformation due to change in pressure और temperature. एक प्री एग्जिस्टिंग क्या है crystal है, वो अपना एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में बना, अगर उस एनवायरनमेंट से अलग उसको प्रेशर temperature अगर मिलता है तो उसके अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन आएगा। सपोज आप अपने हॉस्टल में हो, ठीक है, तो आपका हॉस्टल में जो मतलब एक आपका रेस्ट्रिक्शन है, माहौल है, उस माहौल में आप अच्छे से हो, लेकिन जब आप घर पे आते हो ना हॉस्टल से छुट्टी में, तो वहाँ पर वो रेस्ट्रिक्शन आपके ऊपर ख़त्म हो गया, तो आपके अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। जैसे आप जब हॉस्टल में रहते थे तो आपका अगर आउटिंग टाइम मतलब फोर पी एम टू मतलब हॉस्टल से जब आपको बाहर जाना है कुछ काम के लिए, मतलब मार्केट वगैरह जाना है, four P M to six P M आपका आउटिंग टाइम है, ठीक है। तो वो क्या आप एक रेस्ट्रिक्शन में हो, लेकिन वो रेस्ट्रिक्शन के अंदर जब चेंज आ जाएगा, जब आप घर पे आओगे आप तो रेस्ट्रिक्शन नहीं है, अब बिंदास हो, आप घूमोगे, तो वो जो चार से छः का टाइम था मैं भी आप वो टाइम को चेंज करो, वो टाइम में इरेगुलरिटी लेके आओ, मीन्स आप चार से छः बाहर ना जाके आप छः से आठ जाओ, ठीक है, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है। सिमिलरली एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में कोई crystal पहले से बन गया है, लेकिन उसके ऊपर अगर आप चेंजेस लाओगे, मतलब उसके अंदर प्रेशर temperature कंडीशन अगर दूसरे एनवायरनमेंट में आते हुए अगर उसके अंदर चेंज आ जाता है तो फिर उसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। जैसे आपके आपका रेस्ट्रिक्शन जैसे खत्म हुआ, आपके अंदर चेंज देखने को मिला, ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिला। सिमिलरली जैसे ही आप हॉस्टल से घर आते हो तो आपका टाइम टेबल, टाइमिंग, सोने का, खाने का सब चेंज हो जाता है, ठीक है। This commonly occur in a mineral that have different crystal structure and different symmetry at the different temperature and pressure. तो अलग अलग temperature प्रेशर पे वो अगर कोई चीज़ अलग अलग बिहेव कर रहा है, ठीक है। सपोज एक crystal है, ये एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में एक्स के तरह बिहेव करेगा, ठीक है, बट जैसे इसके ऊपर आप टेम्परेचर प्रेशर कंडीशन चेंज करते हो ये वाई के तरह बिहेव करेगा, और फिर अलग और भी अलग टेम्परेचर प्रेशर देते हो तो ये जेड की तरह बिहेव करेगा। मीन्स इसका खुद का एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन नहीं है। मीन्स इसके ऊपर जिस तरीके से आप टेम्परेचर प्रेशर चेंज करोगे वो उस तरीके से अपना बिहेवियर चेंज करते जाएगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी क्या होगा, mineral that have different crystal structure and different symmetry, जो mineral का भी डिफरेंट crystal स्ट्रक्चर और डिफरेंट सिमेट्री है, बट वो कब रहेगा, एट डिफरेंट टेम्परेचर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीन बार डिफरेंट, तो इसके अंदर कंफ्यूज नहीं होना है। डिफरेंट crystal स्ट्रक्चर भी देखने को मिलेगा, डिफरेंट सिमेट्री भी देखने को मिलेगा, बट वो कब मिलेगा, जब आप different different type of temperature pressure उस पर अप्लाई करते हो, ठीक है। तो that is nothing but your, इसके वजह से आपको transformation twinning देखने को मिलता है। क्यों यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, क्योंकि वो जिस एनवायरनमेंट में बना वो एनवायरनमेंट उसके पास है नहीं। And when the temperature और pressure is change to that where a new crystal structure and symmetry is stable, तो जब भी ये न्यू crystal स्ट्रक्चर या फिर सिमेट्री जब मतलब स्टेबिलिटी दिखाएगा, उस पर अगर टेम्परेचर प्रेशर चेंज होता है, different part of the crystal become arranged in different symmetrical orientation. तो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट अकॉर्डिंगली एक ही बार, मतलब सपोज एक mineral है, ठीक है, ये एक mineral है, इस पर डिफरेंट प्रेशर टेम्परेचर अप्लाई कर देते तो ये टोटली मतलब होल एज अ बल्क वो एक ही बार चेंज नहीं होगा, कुछ कुछ पार्ट, सपोज यहाँ पर प्रेशर टेम्परेचर लगा तो ये सपोज ये पार्ट क्या होगा, अपने अंदर थोड़ा सा अलग ओरिएंटेशन ले आएगा, ठीक है। फिर और थोड़ा टेम्परेचर प्रेशर इंक्रीज हुआ, यहाँ पर ये पार्ट थोड़ा सा अलग ओरिएंटेशन ले आएगा, इस तरीके से एक ही बार नहीं होगा, ठीक है। Different parts of the crystal become arranged in different symmetrical orientation, ठीक है, बट कब होगा, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट अलग अलग होगा, एक साथ सब एक ही बार एज अ बल्क नहीं हो जाएगा, ठीक है। And thus form an intergrown growth of one और मोर crystal. तो इसकी वजह से इंटरग्रोथ मतलब ये देखिए, ये अगर अलग ओरिएंटेशन दिखा दे रहा है तो ये एक अलग आज अलग crystal बिहेव करेगा, यहाँ पर कुछ अलग ओरिएंटेशन है तो ये अलग, फिर यहाँ पर अगर बाद में कुछ अलग ओरिएंटेशन बनता है तो ये आज अलग crystal बिहेव करता है, तो जिसका वजह से फिर एक से ज़्यादा मतलब crystal मतलब crystal का इंटरग्रोथ देखने को मिलता है, और इसका वजह से भी you get a twinning, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, Dauphine and Brazil twinning in quartz commonly form this way. तो क्वार्ट्ज के अंदर दो टाइप का twinning देखने को मिलता है, दो टाइप का नहीं, डॉल्फिन, ब्राजील और जापानीज, तीन टाइप का देखने को मिलता है। लेकिन दो टाइप का जो twinning है, डॉल्फिन एंड ब्राजील, ये क्या है, ये आगे हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। Twinning in quartz commonly form in this way during a decrease in temperature. तो क्वार्ट्ज जब भी ओरिजिनली वो जो टेम्परेचर में बना, अगर उससे कम टेम्परेचर प्रेशर में उसको लेके आते हो तो उसका अपने अंदर चेंजेस लेके आएगा, और उस चेंजेस के दौरान वो फिर twinning दिखाने लगता है, और that is nothing but Dauphine and Brazil, ठीक है।
Twinning which is shown in quartz, ठीक है, and it's due to transformation, ठीक है। And another type is deformation twinning. अब डिफॉर्मेशन टर्म में ही डिफॉर्मेशन मीन्स यहाँ पर डिफॉर्म होगा, टूट फूट जाएगा। क्या होगा चलिए फिर देखते हैं, पूरा ही टूट फूट नहीं जाएगा, थोड़ा सा एडजस्टमेंट होगा। क्या होगा, during deformation atoms can be pushed out of place. तो पहले से जो मतलब जिस प्लेस में एक आटम था, यहाँ पर अगर डिफॉर्मेशन होता है तो ऑब्वियसली ये थोड़ा सा प्लेस को अपना चेंज कर लेगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से ये हो जाएगा। तो प्लेस, इसने अपने प्लेस को चेंज किया ना, तो इसको ही हम बोल रहे हैं डिफॉर्मेशन, ठीक है। If this happens to produce a symmetrical arrangement, और इस ये अगर होता है और ये होने की वजह से अगर symmetrical अरेंजमेंट देखने को मिलता है तो वही फिर आपको deformation twin दे देता है, ठीक है। अगर symmetrical अरेंजमेंट नहीं देखने को मिले तो वो फिर Twinning नहीं कहलाएगा। The mineral calcite can be easily twinned in this way. तो mineral कैल्साइट इस तरीके का Twinning दिखाता है ड्यू टू योर डिफॉर्मेशन, ठीक है। प्रोड्यूसिंग polysynthetic twinning. अब polysynthetic twinning क्या आप सभी को पता है, रिपीटेड Twinning को ही हम बोल रहे हैं polysynthetic twinning, ठीक है। और कैल्साइट ये जो है इस प्लेन में ये Twinning दिखाता है, not one bar one two, इस प्लेन में ये Twinning दिखा रहा है, ठीक है। Polysynthetic twinning calcite due to the deformation, ठीक है। अब डिफॉर्मेशन मीन्स आटम वगैरह फिर से थोड़ा सा डिस्प्लेस होकर अरेंज हो जा रहे हैं, ठीक है। इसको कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हो, ये कुछ आटम्स है, यहाँ पर डिफॉर्मेशन हो रहा है, मीन्स इस तरीके से शेयरिंग लग रहा है, कपल फोर्स लग रहा है ड्यू टू दैट। यहाँ पर देखिए एक ये एक symmetrical प्लेन है जिसको, या फिर इसी को या बोल सकते हो कंपोजिशन प्लेन, इसी को ही मिरर प्लेन बोल सकते हो, जिसकी वजह से यहाँ पर देखिए थोड़ा सा अरेंजमेंट थोड़ा सा चेंज हो गया। ये एक्चुअली इस तरीके से होना चाहिए था, थोड़ा सा ड्रॉ करने में मेरे से रॉन्ग हुआ, तो इस तरीके से इसमें अरेंजमेंट आ गया। मीन्स ये पार्ट जो है वो इसी पार्ट के साथ ये सिमिलरली सिमेट्री दिखा रहा है, तब यहाँ पर Twinning डेवलप हुआ। That is nothing but deformation twinning. तो ये था ऑल अबाउट फॉर टुडे। कुछ भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं, and thank you for watching.